तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं मकर संक्रांति स्पेशल बादाम का चिक्की। सर्दियों का समय है, हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो ये देखिए बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। तो इसका तरीका मैं आपको आगे दिखाऊंगी, सो वीडियो को देखते रहिए। और देखिए कितना क्रंचीनेस हमारा बादाम का चिक्की बनके तैयार हुआ है।
Hi everyone, welcome back to Akhsuna kitchen. मैं हूं कविता। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा रेसिपी।
तो चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा बादाम। तो यहाँ पर मैंने दो कप बादाम ले लिया है। अब इसको हम भून लेंगे। बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है, लेकिन लो फ्लेम पर भूनना है। अगर हम हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो हमारा बादाम जो है ऊपर से जल जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाता है। तो लो फ्लेम पर भूनते भूनते ये देखिए बीच में इस तरह से क्रैक आ जाए तो इसका मतलब है हमारा बादाम पक गया है। लेकिन बादाम जब तक गर्म रहता है तब तक सॉफ्ट ही रहता है, तो इसीलिए हमें कम्प्लीटली ठंडा करना है। उसके बाद में इस तरह से दोनों हाथ से मसल कर इसका जो छिलका है उसको निकालना है और अच्छी तरह से साफ़ कर देना है। तो साफ़ करने का तरीका मैं दिखाती हूँ आपको, बहुत ही आसान तरीका है। तो ये देखिए पकौड़ा छनने वाला छन्नी से अगर हम इसको साफ़ करेंगे तो बहुत ही आसान तरीका से हमारा बादाम साफ़ हो जाता है। तो इसी तरह से मैं सारा बादाम को साफ़ कर लूँगी। बादाम और छिलका अलग अलग कर देंगे। तो ये देखिए बादाम बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। अब सारा बादाम को मैं एक टॉवल में रख लूँगी और उसके बाद हल्का सा इसको क्रश करेंगे। बहुत ज़्यादा क्रश नहीं करना है, पाउडर नहीं बनाना है हमें, बस हल्का सा इसको स्प्लिट करना है। इस तरह से बादाम को हल्का सा स्प्लिट करके हम चक्की बनाएंगे तो चक्की बनाते समय बहुत ही आसानी होती है। तो ये हो गया है, इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो ये देखिए गैस ऑन कर दिया है मैंने। तो एक मोटा वाला कढ़ाई को भी बिठा दिया है। हो सके तो जो मोटा वाला कढ़ाई यूज़ कीजिएगा। तो एक चम्मच घी डाल दिया है। आज मैं बनाऊंगी पाउडर वाला गुड़ से। तो दो कप बादाम लिया था हमने, तो दो कप ही मैंने यहाँ पे गुड़ भी डाल दिया है। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम पहले मेल्ट कर लेंगे। गुड़ को पकाते समय हमारा गैस का फ्लेम लो होना चाहिए। अगर हम हाई फ्लेम में पकाएंगे तो गुड़ जल जाएगा, फिर हमारा जो चिक्की हो या लड्डू हो कोई भी चीज़ कड़वा हो जाता है। तो चलिए गुड़ को पकने के लिए छोड़ देते हैं और एक प्लेट को जिस पर हम चिक्की बनाएंगे उसको घी लगाकर ग्रीस करके साइड में रख देंगे ताकि हमें आसानी हो बाद में। ये देखिए अब गुड़ को पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है। आ, मैंने गैस का फ्लेम और लो ही रखा है, हाई हीट में बिल्कुल भी हमें कोई काम नहीं करना है। तो चलिए पहले चेक कर लेते हैं ये तैयार है या नहीं चिक्की बनाने के लिए। तो चिक्की बनाने के लिए हमें गुड़ जो है एक तार का चाशनी बनाना पड़ता है, क्रिस्टलाइज होना चाहिए। तो ये नहीं है क्योंकि ये सॉफ्ट है, ये लड्डू बनाने के लिए तैयार है, लेकिन इससे चिक्की नहीं बनेगा। अगर हम चिक्की बना देंगे तो ये सॉफ्ट बन जाएगा।
तो इसको अभी हम और पकाएंगे। तो पकाते पकाते जैसे ही इसका कलर चेंज हो, हो जाएगा, ये देखिए फ्लॉपी सा हो जाता है, कलर भी चेंज हो जाता है। इसका मतलब अब ये तैयार है, लेकिन फिर भी हम चेक करेंगे पहले ये तैयार है या नहीं। अच्छा, तो ये पानी जो है ठंडा पानी है, मैं आपको पहले बताना भूल गई थी। आप फ्रिज का पानी भी ले सकते हैं, ये रूम टेम्परेचर वाला पानी है। तो ये देखिए जब भी हम गुड़ इस तरह से टूटना चाहिए, बहुत ही आसान तरीका से टूट जाना चाहिए और क्रिस्टलाइज होना चाहिए, तो ही हमारा चिक्की अच्छा बनता है। तो ये तैयार है, मैंने डाल दिया है बादाम को। अब हम इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब तक ही पकाना है। अब मैं यहाँ पे एक मैजिक इंग्रेडिएंट डालूंगी जिससे हमारा चिक्की बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बनेगा और खाते समय दांत पे भी नहीं चिपकेगा। तो ये है बेकिंग पाउडर। तो एक पिंच मैंने डाल दिया है बेकिंग पाउडर। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, अब ये तैयार है। चलिए एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसको हमने ग्रीस करके पहले से ही रख लिया था। तो ये काम अब हमें बहुत ही फटाफट से करना है। अगर ठंडा हो गया तो ये सेट हो जाएगा, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करना है। तो जितना पतला लेयर बना सकते हैं बनाएंगे। वैसे चिक्की का लेयर जो है उतना ज़्यादा पतला तो होता नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा भी उतना अच्छा नहीं लगता है। तो एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे, उसके बाद बेलन से आपको जो शेप पसंद है उस हिसाब से बना सकते हैं। मैं यहाँ पे रेक्टेंगल शेप बनाऊंगी ताकि काटने में हमें आसानी हो। तो बेलते बेलते ये थोड़ा सा सेट हो जाता है। तो अब मैं यहाँ पे एक चाकू को हल्का सा ग्रीस कर लूँगी घी लगाकर, उसके बाद में हम इसको काट लेंगे। एक्चुअली काटना नहीं है, जस्ट मार्क कर लेना है। ये जो प्रोसेस है ये हमें अभी करना है, अगर बाद में करेंगे तो ये सेट हो जाएगा, सेट होने के बाद में तो बिल्कुल भी नहीं कटेगा। तो ये देखिए हमारा बादाम का चिक्की बन गया है। चलिए इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, ठंडा होने के बाद में मैं दिखाऊंगी आपको। तो ये देखिए 10 मिनट बाद बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गया है, हाथ भी बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। मैं हाथ लगा के दिखा रही हूँ आपको। तो चलिए निकाल लेते हैं इसको। निकालना बहुत ही आसान है और ये देखिए आराम से टूट भी जाएगा क्योंकि हमने पहले से इसको कट करके रख दिया था। तो आप भी इसी तरह से चिक्की बनाइए, अपने फैमिली वालों को खिलाइए, उनको ज़रूर पसंद आएगा। और आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।